नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे म्युनिसिपल बॉन्ड्स क्या होते हैं तथा हाल ही में lucknow municipal corporation के द्वारा जारी किए गए म्युनिसिपल बॉन्ड्स को Bombay stock exchange में लिस्टेड किया गया। तो म्युनिसिपल बॉन्ड्स को जानने से पहले हमें जानना होगा क्या होते हैं म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस या फिर अर्बन लोकल बॉडीज़। तो भारत एकमात्र दुनिया का ऐसा गवर्नमेंट सिस्टम बनाया है जहाँ पर तीन टायर में गवर्नमेंट होती है। पहला रहता है सेंट्रल, दूसरा होता है स्टेट और तीसरी होती है लोकल बॉडीज़। तो लोकल बॉडीज़ दो प्रकार की होती है, एक तो होती है अर्बन लोकल बॉडीज़ और दूसरी होती है रूरल लोकल बॉडीज़। अब अर्बन लोकल बॉडीज़ के अलग-अलग प्रकार रहते हैं, जैसे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, फिर म्युनिसिपैलिटी, फिर होते हैं कैंटोनमेंट बोर्ड्स जहाँ पर मिलिट्री के कैंट एरियाज होते हैं। फिर उसके अलावा जो कोस्टल एरियाज रहता है वहाँ जहाँ पे पोर्ट, पोर्ट्स रहते हैं बड़े-बड़े, वहाँ होती है पोर्ट सिटीज़। फिर इसके अलावा अन्य आठ प्रकार के म्युनिसिपल बॉडीज़ होती है। तो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन महानगरों में होता है, जैसे कि मुंबई, फिर हैदराबाद, बेंगलोर, ऐसे जो बड़े-बड़े मेट्रो सिटीज़, कॉस्मोपॉलिटन सिटी, वहाँ की अर्बन लोकल बॉडीज़ को बोला जाता है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन। तो फिर म्युनिसिपल बॉडीज़ हमें कुछ प्रकार की सर्विसेज प्रोवाइड करती है, जैसे कि water facility, sanitation, sewage, solid waste management. और इसके अलावा कुछ बड़े म्युनिसिपल बॉडीज़ अपने खुद के हॉस्पिटल और स्कूल भी रन करती है और अन्य भी अलग-अलग उनके पास सुविधाएँ होती है। तो फिर उनके पास जो अ, अपने बॉडी को चलाने के लिए जो सोर्स आते हैं, पैसा आता है, वो आता है प्रॉपर्टी टैक्स के द्वारा, फिर उसके अलावा गवर्नमेंट के द्वारा दिए गए ग्रांट्स, गवर्नमेंट के द्वारा दिए गए फंड्स, फिर उसके अलावा वे जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं उसके थ्रू भी उन्हें फीस मिलती है। तो अब जानते हैं म्युनिसिपल बॉन्ड्स क्या होता है। म्युनिसिपल बॉन्ड एक तरीके का बॉन्ड होता है जो कि म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस के द्वारा इशू किया जाता है ताकि वे फंड रेस कर सके अपने डेवलपमेंट के वर्क को आगे बढ़ाने के लिए। तो, तो फिर जब ये बॉन्ड तो इन्होंने फंड बॉन्ड रेस कर लिया, फिर उसके बाद उन्हें बॉन्ड रीपेमेंट भी करना होता है। तो हर अलग-अलग महानगरों के अलग-अलग मेथड होते हैं इसे पे करने के।
जैसे कि इस वक्त म्यूनिसिप lucknow municipal corporation की स्ट्रेटजी ये है कि वे क्या करेंगे, जो उनके पास टैक्स आता है, प्रॉपर्टी टैक्स, उसमें से वो कुछ अमाउंट सेव कर लेंगे, उसी से वे इंटरेस्ट पे करेंगे बॉन्ड्स के, और जो प्रिंसिपल है वो इसी के द्वारा पे किया जाएगा। फिर देखते हैं कि जो सिविल सिविल सिविक बॉडीज़ के ऊपर इस वक्त एक ज़िम्मेदारी है कि वे अपने फ्लैगशिप प्रोग्राम है कि इंडिया में हंड्रेड स्मार्ट सिटीज़ मिशन बनाने का जो प्रस्ताव है उससे लेके वे कार्य कर रहे हैं, तो इसके लिए उन्हें बहुत ज़्यादा फंड्स की ज़रूरत होती है। तो इसलिए वे मार्केट से बॉन्ड्स के द्वारा या फिर अन्य इनोवेटिव तरीके से वे अपनी फंड रेस कर रहे हैं। फिर इसके अलावा जो अमृत स्कीम है, Atal mission for rejuvenation and urban transportation, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा प्रस्तावित स्कीम है। तो इन सभी जो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट हैं इनकी डिमांड है कि वे सिटीज़ जो जहाँ पर ये लागू किया जा रहा है उनमें कुछ उनके बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होने चाहिए। अब लखनऊ के अलावा बहुत से ऐसे महानगर हैं या फिर म्यूनिसिपल बॉडीज़ है जिन्होंने इस तरीके से फंड रेज करने के लिए बॉन्ड इश्यूज किए हैं, जैसे कि पुणे, इंदौर, भोपाल, अहमदाबाद, हैदराबाद। इसके अलावा इस तरीके से जो अभी तक जो ट्रेडिशनल तरीका हुआ करता था उसमें गवर्नमेंट जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर state government in local bodies को फंड दिया करती थी, लेकिन आज के ज़माने में अर्बन लोकल बॉडीज़ खुद कॉम्पिटिटिव होते जा रही है। इसके अलावा जो सेंट्रल की मिनिस्ट्री है वो भी बहुत मॉडर्न तरीके, इनोवेटिव अप्रोच को अपना रही है और वो मार्केट से ही अपने नीड के जो पैसे है वो रेस कर रही है। इसका एक बहुत ही बेहतरीन एग्जांपल है नितिन गड नितिन गडकरी, जो कि इस वक्त मिनिस्टर फॉर रोड ट्रांसपोर्ट। तो उन्होंने जो भी भारत में रोड के जितने भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं तो उनका ये प्लान है कि वे इसे फंड, इसे वे स्टॉक मार्केट या फिर इस तरीके के अन्य बॉन्ड्स बना के, प्रोमिसरी नोट्स तथा अन्य जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स है उसका उपयोग करके वह मार्केट से फंड रेस करे। तो इससे ये कि ये फ़ायदा होगा कि जो लोग हैं, इन्वेस्टर्स हैं, उनको इन्वेस्ट करने के लिए एक अच्छे रिलायबल सोर्स मिलेगा जहाँ पर वे भरोसे से अपना पैसा इन्वेस्ट कर, कर सकेंगे, क्योंकि ये गवर्नमेंट बॉडीज़ होती है और ये एक तरीके से गारंटीड होती है।
अब देखते हैं कि इन बॉन्ड्स के क्या ये जो म्यूनिसिपल बॉन्ड्स है, क्या इनमें सॉवरेन गारंटी होती है? तो जैसे कि स्टेट डेवलपमेंट बॉन्ड्स है, बहुत बार आजकल स्टेट गवर्नमेंट्स भी अपने डेवलपमेंट के कार्यों को प्रमोट करने के लिए बॉन्ड्स का उपयोग कर रही है। तो वे सभी क्या होते हैं, वो गारंटीड रहते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। तो अगर स्टेट गवर्नमेंट इस बॉन्ड के अमाउंट को पे करने में अगर वो फेल हो जाती है तो वो पे किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। लेकिन ये चीज़ म्यूनिसिपल बॉडीज़ पे लागू नहीं होती है। और इसका यही एक कारण है कि म्यूनिसिपल बॉन्ड्स में जो इंटरेस्ट रेट मिलते हैं इन्वेस्टर्स को, वो ज़्यादा होते हैं, हायर अमाउंट रहता है उनका as compare to central government securities और स्टेट डेवलपमेंट लोन्स। और अभी हाल ही में एक चर्चा आई थी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, minister minister of finance Nirmala Sitharaman, उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट्स को जो फंड भेजा जाता है जीएसटी से, तो उन्होंने उसमें कुछ कटौती की थी और उनका उन्होंने ऑफ़र किया था स्टेट गवर्नमेंट्स को कि वे खुद होके फॉरेन से अपने लोन ले सकते हैं, क्योंकि इस वक्त सेंट्रल गवर्नमेंट कोविड पेंडेमिक के कारण उन्हें पे करने में सक्षम नहीं है, ये उन्होंने इसका कारण दिया। तो इसको लेके भी बहुत विरोध प्रदर्शन एवं बहुत से ऑब्जेक्शन उठाए गए, तो उन्हें हम आने वाले वीडियो लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।